पच्चीसवा अध्याए पहरे में है और मैं आप जल्दी वहां जाऊंगा फिर कहा तुम में जो अधिकार रखते हैं वे साथ चलें और यदि इस मनुष्य ने कुछ अनुचित काम किया है तो उस पर दोश लगाएं और उनके बीच कोई आठ दस दिन रहकर वो केसरिया गया और दूसरे दिन न्याय आसन पर बैठ कर पॉलुस के लाने की आग्या दी जब वो आया तो जो यहूदी यरूशलेम से आये थे उन्होंने आसपास खड़े होकर उस पर बहुतेरे भारी दोश लगाएं जिनका प्रमान वे नहीं दे सकते थे परंतु पॉलुस ने उत्तर दिया कि मैंने ना तो यह यहूदियों को खुश करने की इच्छा से पॉलुस को उत्तर दिया क्या तू चाहता है कि येरुशलम को जाएं और वहां मेरे सामने तेरा ये मुकदमा तै किया जाएं पॉलुस ने कहा मैं कैसर के नियाय आसन के सामने खड़ा हूँ मेरे मुकदमे का यही फैसला होना चा यदि उनमें से कोई बात सचना ठहरे तो कोई मुझे उनके हाथ नहीं सौप सकता मैं कैसर की दोहाई देता हूँ तब फेस्तुस ने मंत्रियों की सभा के साथ बाते करके उत्तर दिया तू ने कैसर की दोहाई दी है तू कैसर के पास जाएगा और कुछ दिन बीतने के उसके कथा राजा को बताई के एक मनुष्य है जिससे फैलिक्स बंदुआ छोड़ गया है जब मैं येरुशलम में था तो यू महायजक और यहुदियों के पुर्णियों ने उसकी नालिश की और चाहा कि उस पर दंड की आग्या दी जाए परन्तु मैंने उनको उतर दिया कि रोमियों की ये रिती नहीं कि किसी मनुष्य को दंड के लिए सौम दें जब तक मुद्धालय को अपने मुद्धईयों के आमने सामने खड़े होकर दोश की उतर देने का अफसर ना मिले सो जब वे यहें खटे हुए तो मैंने कुछ देड़ ना की परन्तु दूसरे ही दिन नियाय आसन पर बैठ कर उस मनुष्य को लाने की आग्या दी जब उसके मुद्धई खड़े हुए तो उन्होंने ऐसी बुरी बातों का दोश नहीं लगाया जैसा मैं समझता था परन्तु अपने मत के और येश्वी नाप किसी मनुष्य के विशे में जो मर गया था और पॉलूस उसको जीवित पताता था विवात करते थे और मैं उल्जन में था कि इन बातों का पता कैसे लगाओं इसलिए मैंने उससे पूछा क्या तू येरुश्यलम जाएगा कि वहाँ इन बातों का फैसला हो परन्तु जब पॉलूस से नदोहाई दी कि मेरे मुकदमे का फैसला महराजादी राज की यहाँ हो तो मैंने आग्या दी कि जब तक उसे कैसर के पास ना भीजूं उसकी रख अगरिपा और बिर्नी के बड़ी धूम धाम से आकर पल्टन के सरदारों और नगर के बड़े लोगों के साथ दरबार में पहुँचे तो फैस्तुस ने आग्या दी कि वे पॉलूस को ले आएं। फैस्तुस ने कहा हे महराजा गरिपा और हे सब मनुश्यों जो यहां हमारे साथ हो तुम इस मनुश्यों को देखते हो जिसके विशे में सारी यहुदियों ने यरुशलम में और यहां भी चिला चिला कर मुझसे बिंती की कि इसका जीवित रहना कुछ इत नहीं परंतु मैंने जान लिया कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया कि मार डाला जाए और जब कि उसने आप ही महराजा दिराज की दोहाई दी तो मैंने उसे भेजने का उपाय निकाला परंतु मैंने उसके विशे में कोई ठीक बात नहीं पाई कि अपने स्वामी के पास लिखूँ इसलिए मैं उसे तुम्हारे स भेजना और जो दोश उस पर लगाए गए उन्हें ना बताना मुझे व्यर्थ समझ पड़ता है